प्रस्तुत पुस्तक का नाम है पंचपरमेष्ठी। ब्रह्मचारी साधर्मी भाई रायमल्ल जी कृत ज्ञानानंद श्रावकाचार्य से संकलित पंचपरमेष्ठी स्वरूप एवं समीक्षा, अनुवाद एवं संपादन ब्रह्मचारी यशपाल जैन एम.ए. जयपुर। सिद्ध का स्वरूप। अब मोक्ष सुख का वर्णन करते हैं। ओम श्री सिद्धेभ्या नमः। श्री गुरु के निकट शिष्य प्रश्न करता है, हे स्वामी, हे नाथ, हे कृपानिधि, हे दयानिधि, हे परम उपकारी, हे संसार समुद्र तारक, भोगों से परान्मुख, आत्मिक सुख में लीन, आप मुझको सिद्ध परमेष्टि के सुख का स्वरूप कहो। वह शिष्य कैसा है? महाभक्तिवान है और जिसके एकमात्र मोक्ष प्राप्ति की अभिलाषा है। विशेष प्रकार से यह श्री गुरु की तीन प्रदक्षिणा देकर हस्तकमल मस्तक से लगाकर हाथ जोड़कर गुरु का समय पाकर बार बार दीनता और विनय पूर्वक वचन कहकर मोक्ष के सुख को पूछता है। तब श्री गुरु कहते हैं, हे पुत्र, हे भव्य, हे आर्य, तुमने बहुत अच्छा प्रश्न किया। अब तुम सावधान होकर सुनो। यह जीव शुद्धोपयोग के महात्म्य से केवल ज्ञान उत्पन्न कर सिद्ध क्षेत्र में विराजमान होता है। यह चरम शरीर से किंचित न्यून आकार को धारण किए सिद्ध क्षेत्र में जाकर शाश्वत विराजता है। एक एक सिद्ध की अवगाहना में अनंतानंत सिद्ध भगवान भिन्न भिन्न विराजते हैं, कोई किसी से मिलता नहीं है। सिद्ध भगवान कैसे हैं? उनकी आत्मा में लोकालोक के तीन काल संबंधी चराचर पदार्थ, द्रव्य गुण और पर्याय सहित एक समय में युगपत् झलकते हैं।
उनके चरण युगल को मैं नमस्कार करता हूँ। सिद्ध भगवान कैसे हैं? वे परम पवित्र हैं, परम शुद्ध हैं और आत्मिक स्वभाव में लीन हैं। परम अतीन्द्रिय, अनुपम, बाधा रहित, निराकुलित स्वरस को निरंतर अखंड रूप से पीते हैं। उसमें अंतर नहीं होता है। सिद्ध भगवान कैसे हैं? वे असंख्यात प्रदेशी चैतन्य धातु के पिंड अगुरु लघु रूप को धारण किए अमूर्तिक आकार से युक्त हैं। उन्हें सर्व पदार्थ प्रत्यक्ष भिन्न भिन्न दिखते हैं। सिद्ध भगवान कैसे हैं? वे निकसाए हैं, आवरण से रहित हैं। उन्होंने घातिया अघातिया कर्म मल को धो डाला है, अपना ज्ञायक स्वभाव प्रकट किया है। प्रति समय षटगुण हानि वृद्धि रूप परिणमते हैं। अनंतानंत आत्मिक सुख का आस्वादन करते हुए तृप्त नहीं होते हैं अथवा अत्यंत तृप्त हैं। अब उनको कुछ चाह नहीं रही। सिद्ध भगवान कैसे हैं? वे अखंड, अजर, अविनाशी, निर्मल हैं, शुद्ध हैं, चैतन्य स्वरूप एवं ज्ञान मूर्ति हैं, ज्ञायक, वीतराग और सर्वज्ञ हैं, सर्व तत्वों के जानने वाले हैं, सहजानंद हैं, सर्व कल्याण के पुंज हैं, त्रैलोक्य पूज्य हैं, सर्व विघ्नों के हरण करने वाले हैं। गृहस्थ दशा में श्री तीर्थंकर देव भी उनको नमस्कार करते हैं। मैं भी उन्हीं के गुणों की प्राप्ति के लिए बारंबार हस्तकमल मस्तक से लगाकर उन्हें नमस्कार करता हूँ। सिद्ध भगवान कैसे हैं? वे देवाधिदेव हैं। देव संज्ञा सिद्ध भगवान के लिए ही शोभित होती है। चार परमेष्ठी को गुरु संज्ञा है, देव संज्ञा नहीं, तथा वे सर्व तत्वों को प्रकाशित करते हुए भी ज्ञेय रूप नहीं परिणमते हैं। अपने स्वभाव रूप ही रहकर ज्ञेयों को इस प्रकार जानते हैं, मानो ये समस्त ज्ञेय पदार्थ उनके शुद्ध ज्ञान में डूब गए हैं।
या मानो उनको वे उखाड़कर पूर्ण रूप से निगल गए हैं, या अवगाहन शक्ति में समा गए हैं, या मानो आचरण में समा गए हैं, या मानो स्वभाव में आकर बस गए हैं, या मानो तादात्म्य होकर परिणमते हैं, या मानो प्रतिबिंबित हुए हैं, या मानो पाषाण में ही उत्कीर्ण हो गए हैं, या चित्राम के चितेरे हैं, या मानो स्वभाव में आकर प्रवेश किया है। सिद्ध भगवान कैसे हैं जिनके असंख्यात प्रदेश शांति रस से भरे हैं, ज्ञान रस से आह्लादित हैं, जिनके समस्त प्रदेशों में शुद्धामृत झरता है तथा अखंड धारा प्रवाह रूप से बहता रहता है। जिस प्रकार चंद्रमा के विमान में अमृत झरता है, वह औरों को आनंद आह्लाद उत्पन्न करता है, आताप को दूर करता है तथा सबको प्रफुल्लित करता है। उसी प्रकार सिद्ध भगवान स्वयं तो ज्ञानामृत का पान करते हैं तथा औरों को भी आनंदकारी हैं। जिनका नाम लेने एवं ध्यान करने से ही भवरूपी आताप विलीन हो जाता है, परिणाम शांत होते हैं और स्वपर की शुद्धता होती है। ज्ञानामृत का पान होता है तथा निस्वरूप की प्रतीति आती है। ऐसे सिद्ध भगवान को हमारा बारंबार नमस्कार हो। ऐसे सिद्ध भगवान जयवंत रूप परिवर्तन करें तथा मुझे संसार समुद्र से निकालें, संसार में डूबने से मेरी रक्षा करें, मेरे अष्टकर्मों का नाश करें, मेरे कल्याण के कर्ता हों, मुझे मोक्ष लक्ष्मी की प्राप्ति कराएं, मेरे हृदय में निरंतर वास करें तथा मुझे अपने समान करें। सिद्ध भगवान कैसे हैं जिनके जन्म मरण नहीं, जिनके शरीर नहीं, जिनका विनाश नहीं और जिनका संसार में वापिस आगमन नहीं, जो अपने ज्ञान और प्रदेशों में अकंप हैं। अस्तित्व, वस्तित्व, द्रव्यत्व, प्रमेयत्व, अगुरु लघुत्व, प्रदेशत्व एवं चेतनत्व आदि अनंत गुणों से पूर्ण भरे हुए हैं। इसीलिए अन्य अवगुणों को आने के लिए स्थान नहीं। ऐसे सिद्ध भगवान को पुनः मेरा नमस्कार हो। ऐसे सिद्ध परमेष्ठी के स्वरूप में अंतर नहीं है।
इस प्रकार जैसे सिद्ध हैं, वैसे ही सिद्ध का स्वरूप शिष्य को बताया और इस प्रकार उपदेश देते हैं। हे शिष्य, हे पुत्र, तुम तो सिद्ध समान हो, इसमें संदेह मत करो। सिद्धों के स्वरूप और तुम्हारे स्वरूप में अंतर नहीं है। जैसे सिद्ध हैं, वैसे ही तुम हो। वर्तमान समय में तुम अपने को स्वभाव से सिद्ध समान देखो, विचार करो, सिद्ध समान हो कि नहीं। उसे देखते ही कोई परम आनंद उत्पन्न होगा। वह कहने मात्र का नहीं है, परमार्थतः ऐसा ही है। इसलिए अब तुम सावधान होकर अपनी परिणति सुलटकर तथा एकाग्र चित्त से साक्षात ज्ञाता दृष्टा पर को देखने जानने वाले उसको ही तुम देखो, अवलोकन करो, शिथिलता ढील मत करो। ऐसे अमृत रूपी श्री गुरु के वचन सुनकर शिष्य शीघ्र ही अपने स्वरूप का विचार करने लगा। परम दयालु श्री गुरु ने बारंबार मुझसे यही कहा और यही उपदेश दिया है, अतः इसका क्या प्रयोजन है? एक मेरे भला करने का ही प्रयोजन है, इसलिए मुझसे बार बार कहा है। अतः देखो मैं सिद्ध समान हूँ कि नहीं। देखो, जब यह जीव मरण समय इस शरीर से निकलकर दूसरी गति में जाता है, तब इस शरीर के अंगोपांग, हाथ पैर, आँख कान, नाक इत्यादि सर्व चिन्ह ज्यों के त्यों रहते हैं, किंतु चेतनपना नहीं रहता। इससे यह जाना गया कि जानने वाला, देखने वाला व्यक्ति कोई और ही था। तथा देखो, मरण समय जब यह जीव अन्य गति में जाने वाला होता है, तब कुटुंब परिवार के लोग मिलकर इसे बहुत पकड़ पकड़ कर रखना चाहें तथा गहरे तलघर में मोटे कपाट में भी जकड़ कर रखें, तो भी सर्व कुटुंब के देखते देखते दीवार एवं घर में से आत्मा निकल जाता है और यह किसी को नहीं दिखता है। इसलिए यह जाना गया कि आत्मा अमूर्तिक है। यदि मूर्तिक होता तो शरीर की भांति पकड़ने से रुक जाता। इसलिए आत्मा प्रत्यक्ष अमूर्तिक है, इसमें संदेह नहीं है।
यह आत्मा श्रोत्र इंद्रिय के द्वार से सात प्रकार के शब्दों की परीक्षा करता है, सुनता है। नेत्र इंद्रिय के द्वार से पांच प्रकार के वर्ण को भली भांति देखता है। नासिका इंद्रिय के द्वार से दो प्रकार की सुगंध दुर्गंध को जानता है। रसना इंद्रिय के द्वार से पांच प्रकार के रस का आस्वादन करता है एवं स्पर्शन इंद्रिय के द्वारा आठ प्रकार के स्पर्श को जानता है, अनुभव करता है एवं निर्धार करता है। ऐसा जाननपना ज्ञायक स्वभाव के बिना इंद्रियों में तो नहीं है। इंद्रियां तो जड़ हैं। अनंत पुद्गल के परमाणुओं के मिलने से इनका यह आकार बना है। अतः इन्हीं इंद्रियों के द्वार से जो दर्शन ज्ञान उपयोग में आता है वह उपयोग ही मैं हूँ, अन्य नहीं। भ्रम से ही अन्य भाषित होता है। अब श्री गुरु के प्रसाद से मेरा भ्रम विलीन हो गया है। मैं प्रत्यक्ष साक्षात ज्ञाता दृष्टा अमूर्तिक सिद्ध समान स्वयं को देखता, जानता और अनुभव करता हूँ। इस अनुभवन में कोई निराकुल शांति प्रदायक अमूर्तिक आत्मिक अनुपम रस उत्पन्न होता है और आनंद झरता है। इस आनंद का प्रभाव मेरे असंख्यात आत्मिक प्रदेशों में धारा प्रवाह रूप से चलता है, प्रवाहित होता है। इसकी अद्भुत महिमा को मैं ही जानता हूँ अथवा सर्वज्ञ देव जानते हैं। यह वचन अगोचर है। मैं कभी गहरे तलघर में बैठकर देखता और विचारता हूँ तो भी मुझे वज्रमयी दीवार फोड़कर भी घटपटादि पदार्थ दिखाई देते हैं। ऐसे विचार आते हैं कि देखो, यह मेरा मकान मुझे प्रत्यक्ष इस समय दिखाई देता है, यह नगर मुझे प्रत्यक्ष दिखता है, मुझे यह भरत क्षेत्र दिखता है। सात पृथ्वियों में रहते हुए नारकियों की जीव मुझे दिखते हैं। सोलह स्वर, नौ ग्रैवेयक, नौ अनुदेश, सर्वार्थ सिद्धि के देव, सिद्ध क्षेत्र में स्थित अनंतानंत सिद्ध भगवान, समस्त त्रिलोक, इतने ही प्रमाण वाला अमूर्तिक धर्म द्रव्य, इतने ही प्रमाण वाला अमूर्तिक अधर्म द्रव्य एवं इतने ही प्रमाण में एक एक प्रदेश में स्थित एक एक अमूर्तिक कालाणु द्रव्य स्थित दिखते हैं।
त्रिलोक अनंतानंत निगोदिया जीवों से भरा है तथा और भी जाति के त्रस जीव त्रस नाड़ी में स्थित हैं। नरकों में नारकी जीव महादुख पाते हैं। स्वर्गों में स्वर्गवासी देव क्रीड़ा करते हैं तथा इंद्रिय जनित सुख को भोगते हैं। एक समय में अनंतानंत जीव मरते और उत्पन्न होते दिखते हैं। दो परमाणु के स्कंद से प्रारंभ कर अनंत परमाणु एवं त्रैलोक्य प्रमाण महास्कंद पर्यंत नाना प्रकार के पुद्गलों की पर्यायें मुझे दिखती हैं। वे प्रति समय अनेक स्वभाव को लिए हुए परिणमती हुई दिखती हैं। दसों दिशाओं में अलोकाकाश सर्वव्यापी दिखता है। तीन काल के समयों का प्रमाण दिखता है और सर्व पदार्थों की तीन काल संबंधी पर्यायों का पलटना भी दिखाई देता है। केवल ज्ञान का जानपना मुझे प्रत्यक्ष दिखता है। इस प्रकार ज्ञान का धारक स्वामी कौन है? ऐसा ज्ञान किसे हुआ? ऐसा ज्ञायक पुरुष तो प्रत्यक्ष साक्षात विद्यमान दिखता है। यहाँ भी जहाँ तहाँ का ज्ञान का प्रकाश ही मुझे दिखता है, शरीर को नहीं दिखता। ऐसे जानपने का स्वामी कोई और ही है अथवा मैं हूँ। यदि और ही हो तो मुझे ऐसी खबर क्यों पड़ती है? अन्य किसने देखा और कैसे जाना? इसलिए यह जानपना मुझे ही उत्पन्न हुआ है अथवा जो जानपना है वह ही मैं हूँ और जो मैं हूँ वह ही जानपना है। इसलिए जानपना और मुझमें द्वैत नहीं है। मैं एक ज्ञान का ही बना हुआ स्वच्छ निर्मल पिंड हूँ। जैसे नमक की डली खार के पिंड से बनी है अथवा शक्कर की डली मिष्ट अमृत के अखंड पिंड से बनी है, वैसा ही मैं साक्षात प्रगट शरीर से भिन्न हूँ। मैं स्वभाव से लोकालोक का प्रकाशक, चैतन्य धातु, सुख पिंड, अखंड, अमूर्तिक, अनंत गुणों से पूरित हूँ, इसमें संदेह नहीं है।
देखो मेरे ज्ञान की महिमा। वर्तमान में मुझे कोई केवल ज्ञान नहीं, कोई अवधि मना पर्याय ज्ञान भी नहीं, मात्र मतिश्रुत ज्ञान प्राप्त है। वे भी पूर्ण नहीं है, मात्र अनंतवे भाग क्षयोपशम हुआ है। उसके होते हुए ज्ञान का इस भांति प्रकाश हुआ और उसके अनुसार ही आनंद हुआ, तो इस ज्ञान की महिमा किसको कहूँ? यह आश्चर्यकारी स्वरूप मेरा ही है, किसी अन्य का नहीं है। अतः इस भांति विचक्षण पुरुष को अर्थात निजात्म स्वभाव को देखकर मैं और किससे प्रीति करूँ? मैं और किसकी आराधना करूँ? मैं किसका सेवन करूँ और किसके पास जाकर याचना करूँ? इस स्वरूप को जाने बिना मैंने अब तक जो किया वह मोह का स्वभाव था, मेरा स्वभाव नहीं था। मेरा स्वभाव तो एक टंकोत्कीर्ण ज्ञायक चैतन्य लक्षण सर्वतत्वों को जानने वाला है, निज परिणति में रमण करने वाला है, शिव स्थान में वास करने वाला है, संसार समुद्र से तारने वाला है, राग द्वेष का हरण करने वाला, स्वरस का पान करने वाला है, ज्ञान रस का पान करने वाला है, निराबाद, निगम, आप्तवचन, निरंजन, निराकार, अभोक्ता और ज्ञान रस का भोक्ता, पर स्वभाव का अकर्ता, निस्वभाव का कर्ता, शाश्वत, अविनाशी, शरीर से भिन्न, अमूर्तिक, निर्मल, चैतन्य पिंड, पुरुषाकार, देवाधिदेव मैं ही हूँ। उसकी निरंतर सेवा और अवलोकन करता हूँ। उसका अवलोकन करने से शांत सुधामृत की छटा उछलती है तथा आनंद धारा बहती है। उसके रसपान से अमर होना चाहता हूँ। यह मेरा स्वरूप जयवंत रहे, इसका अवलोकन और ध्यान जयवंत रहे तथा इसका विचार जयवंत बरते, इसका क्षण मात्र भी अंतर ना पड़े। इस स्वरूप की प्राप्ति के बिना मैं सुखी कैसे हूँ? कभी नहीं हो सकता। मैं कैसा हूँ? जिस भांति काष्ठ की गणगौर को आकाश में स्थापित करें तो स्थापित प्रमाण आकाश के प्रदेश उसके प्रदेशों में प्रवेश कर जाते हैं और काष्ठ की बनी गणगौर पुतली के प्रदेश आकाश में प्रवेश कर जाते हैं। इस प्रकार क्षेत्र अपेक्षा एकमेक होकर मिले हुए ठहरे हैं और मिली-जुली अवस्था रूप प्रति समय परिणमन करते हैं, किंतु स्वभाव की अपेक्षा भिन्न भिन्न स्वभाव लिए स्थित रहते हैं एवं अलग अलग ही परिणमन करते हैं। वे किस प्रकार परिणमते हैं? आकाश तो प्रति समय अपने निर्मल अमूर्तिक स्वभाव रूप परिणमन करता है और काष्ठ की बनी गणगौर पुतली प्रति समय अपने मूर्तिक एवं अचेतन स्वभाव रूप परिणमन करती है। अब यदि काष्ठ की गणगौर को आकाश के प्रदेशों से उठाकर दूर स्थापित करें तो आकाश के प्रदेश तो वहीं के वहीं रहते हैं और काष्ठ के प्रदेश चले जाते हैं। आकाश के प्रदेश उसके साथ नहीं जाते हैं। क्योंकि वे भिन्न भिन्न स्वभाव रूप थे, इसलिए अलग करने पर अलग हुए। इसी भांति मैं भी इस शरीर के क्षेत्र की अपेक्षा एक क्षेत्रावगाही होकर मिला हुआ ठहरा हुआ हूँ, किंतु स्वभाव की अपेक्षा मेरा स्वरूप भिन्न है। यह शरीर तो प्रत्यक्ष जड़, अचेतन, मूर्तिक, गलनपूर्ण स्वभाव को लिए हुए प्रति समय परिणमन करता है और वह मैं हूँ जो शरीर के अलग होते ही प्रत्यक्ष न्यारा हो जाता हूँ। मैं तो चैतन्य, अमूर्तिक, निर्मल, ज्ञायक, सुखमयी आनंद स्वभाव को लिए हुए प्रति समय परिणमन करता हूँ। इस शरीर के और मेरे भिन्नपना प्रत्यक्ष है। इसके द्रव्य गुण पर्याय अलग और मेरे द्रव्य गुण पर्याय अलग, इसका प्रदेश अलग और मेरा प्रदेश अलग तथा इसका स्वभाव पृथक और मेरा स्वभाव पृथक है। यहाँ कोई ऐसा कहे कि पुद्गल द्रव्यों से बा, बारंबार भिन्नपना हुआ, किंतु शेष चार द्रव्यों से अथवा अन्य जीव द्रव्य से तो पृथकपना नहीं हुआ। इसका उत्तर यह है कि चार द्रव्य धर्म, अधर्म, आकाश और काल तो अनादिकाल से लेकर एक स्थान पर अचल रूप से स्थित हैं। अन्य जीव द्रव्य का संयोग प्रत्यक्ष ही मुझसे भिन्न है, इसलिए उनको क्या भिन्न करना। एक पुद्गल द्रव्यों की ही उलझन है, इसलिए इसी से अलग करना उचित है। अधिक विकल्प करने का क्या प्रयोजन।
जानने वाला तो थोड़े ही में जान ले और नहीं जानने वाला अधिक में भी ना जाने। इसलिए यह बात सिद्ध हुई कि यह बात युक्ति एवं ज्ञान कला से साध्य है, बल, तकरार, झगड़े से साध्य नहीं है। इंद्रियों और मन के द्वार से जानपना। यह आत्मा शरीर में रहता हुआ इंद्रियों तथा मन के द्वार से किस प्रकार जानता है, वही कहते हैं। जिस प्रकार एक राजा को किसी एक बलवान ने बहुत श्वेत, बड़े, ऊँचे शिखर वाले महल के बंदी खाने में रखा। उस बंदी खाने में पाँच झरोखे हैं और बीच में एक सिंहासन स्थित है। उन झरोखों में ऐसी शक्ति युक्त कांच लगा है और सिंहासन में ऐसी शक्ति लिए हुए रत्न लगा हुआ है कि राजा सिंहासन पर बैठा हुआ झरोखों में से अनुक्रम से देखता है। प्रथम झरोखे में से देखें, तब तो स्पर्श गुण के आठ पर्याय सहित पदार्थ दिखते हैं, अवशेष पदार्थ उसमें से नहीं दिखते। पुनः उसी सिंहासन पर बैठा हुआ राजा दूसरे झरोखे में से देखे, तब पाँच जाति के रस की शक्ति लिए पदार्थ दिखते हैं और अवशेष पदार्थ नहीं दिखते। पुनः सिंहासन पर बैठा हुआ राजा तीसरे झरोखे में से देखे, तब गंध के दो जाति सहित पदार्थ दिखते हैं और अवशेष पदार्थ नहीं दिखते। पुनः सिंहासन के ऊपर बैठा हुआ राजा चौथे झरोखे में से देखे, तब पाँच जाति के वर्ण सहित पदार्थ दिखते हैं, अवशेष पदार्थ हैं तो भी नहीं दिखते। पुनः सिंहासन पर बैठा हुआ राजा पांचवें झरोखे में से देखे, तब सप्त जाति के शब्दमयी पदार्थ दिखते हैं और अवशेष पदार्थ नहीं दिखते। जब वह राजा पाँच झरोखों का अवलोकन छोड़कर उनमें से देखना बंद कर सिंहासन के ऊपर दृष्टि कर पदार्थ का विचार करे, तब बीसों जाति के तो मूर्तिक पदार्थ और आकाशादिक अमूर्तिक पदार्थ सब दिखते हैं। झरोखों तथा सिंहासन के बिना वहाँ के पदार्थों को जानना चाहे तो नहीं जान पाता। अब राजा को बंदी खाने से छोड़कर महल द्वार से निकाले, तब बिना विचार के ही राजा को दसों दिशाओं के सर्वमूर्तिक और अमूर्तिक पदार्थ प्रतिभासित होते हैं।
यह देखने का स्वभाव राजा का है, संपूर्ण महल का नहीं है। मात्र पूरे महल के निमित्त से ज्ञान आच्छादित हो जाता है तथा कोई निर्मल जाति के परमाणु झरोखे और सिंहासन में लगे हैं, उनके निमित्त से किंचित मात्र जानपना रहता है। दूसरी बात यह है कि महल का स्वभाव तो सर्व ज्ञान को घातने का है। इसी प्रकार इस शरीर रूपी महल में यह आत्मा कर्मों के निमित्त से बंदी खाने में स्थित है। इसमें पांच इंद्रियों रूपी तो झरोखे हैं और मन रूपी सिंहासन है। जब यह आत्मा जिस इंद्रिय के द्वार से अवलोकन करता है, तब उस इंद्रिय के अनुसार पदार्थ को देखता है। मन के द्वार से अवलोकन करता है, तब मूर्तिक एवं अमूर्तिक सर्व पदार्थ प्रतिभासित होते हैं। जब यह आत्मा शरीर रूपी बंदी खाने से रहित होता है, तब मूर्तिक और अमूर्तिक लोकालोक के त्रिकाल संबंधी चराचर पदार्थ एक समय में युगपत् प्रतिभासित होते हैं। यह स्वभाव आत्मा का है, शरीर का तो नहीं है। शरीर के निमित्त से पूरा ज्ञान घटता जाता है, अर्थात अप्रगट रूप रहता है, और इंद्रियों तथा मन के निमित्त से किंचित मात्र ज्ञान खुला प्रगट रहता है। इस प्रकार के निर्मल जाति के परमाणु इंद्रियों एवं मन में लगे हैं, उनसे किंचित मात्र दिखता है, जानना होता है। दूसरी बात यह है कि शरीर का स्वभाव तो इतने ज्ञान को भी घातने ढकने का ही है। जिसने निज आत्मा का स्वरूप जाना है, उसका यह चिन्ह होता है। अन्य गुण तो आत्मा में अनेक हैं और अधिक ही जाने जाते हैं, किंतु तीन गुण विशेष हैं। उनको जाने तो अपना स्वरूप अवश्य जानता है और उनके जाने बिना त्रिकाल में भी निज स्वरूप की प्राप्ति नहीं होती। तीन गुणों में से दो को ही भली भांति जाने तो भी निज सहजानंद को पहचाने। दो गुणों की पहचान बिना स्वरूप की प्राप्ति त्रिकाल त्रिलोक में नहीं होती, वही कहते हैं।
गुणों की पहचान और स्वरूप की प्राप्ति। पहला गुण, प्रथम तो आत्मा का स्वरूप ज्ञाता दृष्टा जानो। यह जानपना है, वह ही मैं हूँ और मैं हूँ वही जानपना है, ऐसा निसंदेह अनुभवन में आए। दूसरा गुण, राग द्वेष रूप व्याकुल होकर परिणमन करता है, वह ही मैं हूँ। कर्म का निमित्त पाकर कसाय रूप परिणमन हुआ है। जब कर्म का निमित्त अल्प पड़े, उदय मंद हो, तब परिणाम शांत रूप परिणमन करते हैं। जैसे जल का स्वभाव तो शीतल एवं निर्मल है, अग्नि का निमित्त पाकर वह जल उष्णता रूप परिणमन करता है और धूल रज का निमित्त पाकर वह जल मलिनता रूप परिणमन करता है। वैसे ही इस आत्मा का ज्ञानावरणादि कर्म के उदय का निमित्त होने पर ज्ञान घाता जाता है और कसायों के उदय का निमित्त पाकर निराकुलता का गुण घाता जाता है। जैसे जैसे ज्ञानावरणादि कर्म का उदय रूप निमित्त हल्का मंद पड़ता है, वैसे वैसे ज्ञान का उद्योत होता है और जैसे जैसे कसाय का निमित्त मंद पड़ता जाता है, वैसे वैसे निराकुलित परिणाम होते जाते हैं। इस स्वभाव को जिन्होंने प्रत्यक्ष जाना और अनुभव किया है, वे ही सम्यक दृष्टि निज रूप के भोक्ता हैं। तीसरा गुण, यह भी जानते हैं कि मैं असंख्यात प्रदेशी अमूर्तिक आकार वाला हूँ। जैसे आकाश अमूर्तिक है, वैसे ही मैं भी अमूर्तिक हूँ, किंतु आकाश तो जड़ है और मैं चैतन्य हूँ। आकाश का स्वरूप, आकाश कांटे से कटता नहीं, तोड़ने से टूटता नहीं, पकड़ने में आता नहीं, रोकने से रुकता नहीं, छेदने से छिदता नहीं, भेदने से भिदता नहीं, गलाने से गलता नहीं, जलाने से जलता नहीं। इनको आदि लेकर किसी प्रकार भी आकाश का नाश नहीं होता है। इसी प्रकार मेरे असंख्यात प्रदेशों का नाश नहीं होता।
मैं असंख्यात प्रदेशी प्रत्यक्ष वस्तु हूँ। मेरा ज्ञान गुण तथा परिणति गुण प्रदेशों के सहारे हैं। यदि प्रदेश ना हो तो गुण किसके आश्रित रहें? जब प्रदेश बिना गुणों की नास्ती हो, तब स्वभाव की नास्ती हो। जैसे आकाश के फूल कोई वस्तु नहीं, वैसे ही हो जाएँगे, ऐसा मैं नहीं हूँ। मैं साक्षात अमूर्तिक अखंड प्रदेशों को धारण करने वाला हूँ और उनमें विशेष ज्ञान गुण को धारण किए हुए हूँ। ऐसा तीन प्रकार से संयुक्त मेरा स्वरूप उसे मैं भली भांति जानता हूँ और अनुभव करता हूँ। इन तीन गुणों की जो मुझे प्रतीति है वही कहता हूँ। तीन गुणों की प्रतीति। कोई मेरे पास आकर ऐसा झूठ ही कहता है कि तुम चैतन्य रूप नहीं हो और तुम में परिणमन गुण भी नहीं है। यह बात अमुक ग्रंथ में कही है। ऐसा मुझसे कहे तब मैं उससे कहूँ, रे दुर्बुद्धि, अरे बुद्धि रहित, तुम मोह से ठगाए गए हो, तुम्हें कुछ भी सुध नहीं, तुम्हारी बुद्धि ठगी गई है। तो वह पुरुष कहता है, क्या करूँ, अमुक ग्रंथ में कहा है। ऐसा मुझसे कहे तो मैं जो पर का देखन जानन हारा प्रत्यक्ष चैतन्य वस्तु हूँ, उससे कहे को कैसे मानूं? तब उससे कहता हूँ, शास्त्र में ऐसा मिथ्या नहीं कहा जाता, यह नियम है। जैसे सूर्य कभी शीतलता रूप नहीं हुआ और अभी भी नहीं है, आगे भी नहीं होगा। वह मुझे फिर से कहता है, आज सूर्य शीतल रूप उदित हुआ, इसे मैं कैसे मानूं? कदाचित नहीं मान सकता, परंतु तुम असत्य ही सर्वज्ञ का नाम लेकर ऐसा कहते हो। तुम चेतन नहीं हो और तुम्हारी परिणति परिणमन भी नहीं, अतः मैं यह बात कदापि नहीं मान सकता। मैं क्या नहीं मानता? दो गुणों के बाद की तो मुझे जिन आज्ञा से प्रतीति है और अनुभव से भी प्रतीति है, तथा तीसरे प्रदेशत्व गुण का भी मुझे आज्ञा से और अनुभव से एक देश प्रमाण है। कैसे क्योंकि मैं यह जानता हूँ कि सर्वज्ञ देव का वचन झूठा नहीं होता, इसलिए तो आज्ञा प्रमाण है। और मैं यह भी जानता हूँ कि मुझे मेरा अमूर्तिक आकार नहीं दिखता, अतः यह अनुभव प्रमाण है। तब अनुभव में प्रमाण कैसे हो? मैं अनुमान से जानता हूँ कि प्रदेशों के आश्रय बिना चैतन्य गुण किसके सहारे रहेगा और प्रदेशों के बिना गुण कदापि नहीं होते, यह नियम है। जैसे भूमि के बिना वृक्षादि गुण किसके सहारे होंगे, वैसे ही प्रदेश बिना गुण किसके सहारे हों। ऐसे विचार से अनुभव भी आता है और आज्ञा से प्रमाण भी होता है। यदि कोई मेरे पास आकर झूठा भी ऐसा कहे कि अमुक ग्रंथ में यह बात कही है कि तुमने पहले तीन लोक प्रमाण प्रदेशों का श्रद्धान किया था, अब अन्य ग्रंथ में इस भांति निकला है कि आत्मा के प्रदेश धर्म द्रव्य के प्रदेशों से कम हैं, तब मैं ऐसा विचारता हूँ, सामान्य शास्त्र की अपेक्षा विशेष बलवान होता है, अतः इसी प्रकार होगा। मेरे अनुभव में तो कोई निर्णय निर्धार नहीं होता और विशेष ज्ञाता नहीं दिखते हैं, इसलिए मैं सर्वज्ञ के वचन जानकर प्रमाण करता हूँ। अब यदि कोई मुझसे यह कहे तुम जड़, अचेतन, मूर्तिक परिणति से रहित हो, तो मैं यह बिल्कुल नहीं मान सकता। यह मुझे निसंदेह है। ऐसा मुझे करोड़ों ब्रह्मा, करोड़ों विष्णु, करोड़ों नारायण, करोड़ों रुद्र आकर भी कहें तो भी मैं तो यह ही जानूँगा कि ये तो पागल हो गए हैं, मुझे ठगने के लिए आए हैं अथवा परीक्षा ले रहे हैं। भावार्थ, यह जो मेरी ज्ञान परिणति है, यह मैं स्वयं ही हूँ, यह स्वयं ही होती है। जो इसे जानता है वह सम्यक दृष्टि है, इसके जाने बिना मिथ्या दृष्टि रहता है। अनेक प्रकार के गुणों के स्वरूप का एवं पर्यायों के स्वरूप का जैसे जैसे ज्ञान होता है वैसे वैसे ज्ञान कार्यकारी होता है, परंतु मुख्य रूप से इन दो का ज्ञान अवश्य होना चाहिए, ऐसा लक्षण जानना।
इसके अतिरिक्त विशेष गुण इस प्रकार जानना कि एक गुण में अनंत गुण हैं और अनंत गुणों में एक गुण है, किंतु गुणों में गुण मिलते नहीं और सर्व गुणों में मिले भी हैं। जैसे स्वर्ण में भारी, पीला, चिकना इत्यादि अनेक गुण हैं, अतः क्षेत्र की अपेक्षा तो सर्व गुणों में पीत गुण पाया जाता है और पीले गुण में क्षेत्र की अपेक्षा सर्व गुण पाए जाते हैं और क्षेत्र की ही अपेक्षा गुण मिले हुए रहते हैं तथा सभी के प्रदेश एक ही हैं। स्वभाव की अपेक्षा सबके स्वरूप अलग अलग हैं। पीले का स्वभाव अन्य है तथा चिकने का स्वभाव अन्य ही है। इसी प्रकार आत्मा के विषय में जानना और अन्य द्रव्यों में भी जानना तथा अनेक प्रकार अर्थ पर्याय एवं व्यंजन पर्याय का यथार्थ ज्ञान शास्त्र के अनुसार जानना उचित है। सुख दुख। इस जीव को सुख की वृद्धि तथा हानि दो प्रकार की होती है, वही कहते हैं। जितना ज्ञान है उतना ही सुख है, इसलिए ज्ञानावरणादि का उदय होने पर तो सुख दुख दोनों का नाश होता है। जब ज्ञानावरणादि का तो क्षयोपशम होता है और मोह कर्म का उदय होता है, तब जीव के दुख की शक्ति पर्याय उत्पन्न होती है। सुख शक्ति तो आत्मा का निज गुण है, जो कर्म के उदय बिना है, किंतु दुख की शक्ति अर्थात पर्याय कर्म के निमित्त से होती है, वह औपाधिक शक्ति है। कर्म का उदय मिटने पर जाती रहती है। सुख शक्ति कर्म का उदय मिटने पर प्रकट होती है, इसलिए कि वस्तु का द्रव्यत्व स्वभाव है। यहाँ शिष्य प्रश्न करता है, हे स्वामी, हे प्रभु, आपकी कृपा से द्रव्य कर्म एवं नो कर्म से मेरा स्वभाव भिन्न न्यारा दिखा, अब मुझे राग द्वेष से न्यारा दिखाओ। तब श्री गुरु कहते हैं, हे शिष्य, तुम सुनो। जैसे जल का स्वभाव शीतल है और अग्नि के निमित्त से जल उष्ण होता है, वह उष्ण होने पर पर्याय में अपना शीतल गुण भी खो देता है, स्वयं उष्ण रूप होकर परिणमता है तथा औरों को भी आताप उत्पन्न करता है, किंतु कुछ समय पश्चात जैसे जैसे अग्नि का संयोग मिटता है, वैसे वैसे जल का स्वभाव पर्याय में शीतल होता जाता है तथा औरों को भी आनंदकारी होता है। वैसे ही इस आत्मा का स्वभाव सुख है और कसाई के निमित्त से आकुल व्याकुल होकर पर्याय में परिणमन करता है। सर्व निराकुलित गुण जाता रहता है, तब अनिष्ट रूप लगता है, किंतु जैसे जैसे कसाय का निमित्त मिटता जाता है, वैसे वैसे निराकुलित गुण प्रकट होता जाता है, तब वह इष्ट लगता है। किंचित कसाय के मिटने पर भी ऐसा शांति स्वरूप सुख प्रकट होता है, तो न जाने परमात्म देव के जो संपूर्ण कसाय मिटने पर जिनके अनंत चतुष्टय प्रकट हुआ है, उनका वह सुख कैसा होगा। थोड़े से निराकुल स्वभाव को जानने से संपूर्ण निराकुलित स्वभाव की प्रतीति आती है, तो संपूर्ण शुद्ध आत्मा कितना निराकुलित स्वभाव का होगा। ऐसा अनुभव मुझे भली भांति होता है। यहाँ शिष्य प्रश्न करता है, हे प्रभु, बहिरात्मा, अंतरात्मा और परमात्मा का प्रगट चिन्ह क्या है, उसका स्वरूप कहो। तब श्री गुरु कहते हैं, जैसे किसी बालक को जन्म से ही तय खाने में रखा और वह वहीं बड़ा हुआ, फिर कितने ही दिनों के पश्चात उसे रात्रि के समय बाहर निकाला और उससे प्रश्न किया कि सूर्य की दिशा, प्रकाश और बिंब कैसा होता है। तब वह बालक कहता है, मैं तो नहीं जानता हूँ कि सूर्य की दिशा, प्रकाश तथा बिंब कैसा होता है। पुनः उससे प्रश्न करें, तब वह कुछ का कुछ बताता है। पश्चात पौ फटने पर पुनः उससे प्रश्न करें, तब वह यह कहता है, जहाँ से प्रकाश हुआ है वही पूर्व दिशा है और वहीं सूर्य है, क्योंकि सूर्य के बिना ऐसा प्रकाश नहीं होता। जैसे जैसे सूर्य ऊंचा चढ़ता है, वैसे वैसे सूर्य का प्रकाश प्रत्यक्ष और निर्मल होता जाता है तथा पदार्थ भी निर्मल प्रतिभासित होने लगते हैं। फिर कोई आकर उससे यह कहे कि सूर्य दक्षिण दिशा में है, तो वह कदापि नहीं मानता। ऐसा कहने वाले को पागल मानता है कि यह तो सूर्य का प्रकाश प्रत्यक्ष पूर्व दिशा में दिखता है, मैं इसका कथन कैसे मानूं।
यह मुझे निसंदेह है। सूर्य का बिंब तो मुझे दृष्टिगत नहीं होता, किंतु प्रकाश से सूर्य का अस्तित्व सिद्ध है। इस भांति अवगाढ़ प्रतीति आती है। किंचित काल पश्चात जब सूर्य का बिंब संपूर्ण महातेज युक्त प्रताप को लेकर दैदीप्यमान प्रकट हुआ, तब प्रकाश भी संपूर्ण रूप से प्रकट हुआ। पदार्थ भी जैसे थे वैसे ही प्रतिभासित होने लगे। तब और कुछ पूछना नहीं रहा, निर्विकल्प हो गया। इस प्रकार दृष्टांत के अनुसार दार्ष्टान्त जानना वही कहते हैं। मिथ्यात्व अवस्था में इस पुरुष से कहे कि तुम चैतन्य हो, ज्ञानमयी हो, तो वह कहता है, चैतन्य ज्ञान क्या कहलाता है? क्या मैं चैतन्य ज्ञान हूँ? फिर कोई आकर ऐसा कहता है, शरीर है वही तुम हो, तुम सर्वज्ञ का एक अंश हो, क्षण में उत्पन्न होते हो और क्षण में विनष्ट होते हो तथा तुम शून्य हो। तब वह ऐसा मानता है कि मैं ऐसा ही होऊँगा, मुझे कुछ खबर नहीं पड़ती। यह बहिरात्मा का लक्षण है। तब कोई पुरुष गुरु का उपदेश पाकर कहता है, प्रभु, शून्य आत्मा के कर्म कैसे बंधते हैं? तब श्री गुरु कहते हैं, जैसे एक सिंह उजाड़ निर्जन स्थान वनखंड में बैठा था, वहाँ ही वन में सभा में आठ मंत्रवादी थे। उस सिंह ने उन मंत्रवादियों के ऊपर कोप किया तो उन मंत्रवादियों ने एक एक चुटकी भर धूल मंत्रित कर सिंह के शरीर पर डाल दी। कितने ही दिनों के पश्चात एक चुटकी धूल के निमित्त से सिंह का ज्ञान कम हो गया। एक चुटकी धूल के निमित्त से देखने की शक्ति घट गई। एक चुटकी धूल के निमित्त से सिंह दुखी हुआ। एक चुटकी धूल के निमित्त से सिंह उस शून्य स्थान को छोड़कर अन्य स्थान को चला गया। एक चुटकी धूल के निमित्त से सिंह का आकार अन्य रूप ही हो गया। एक चुटकी धूल के निमित्त से सिंह अपने को नीच मानने लगा तथा एक चुटकी धूल के निमित्त से उसकी ज्ञानादि की शक्ति सामर्थ्य घट गई।
इसी प्रकार आठ प्रकार के ज्ञानावरणादि कर्म जीवों में राग द्वेष उत्पन्न कर ज्ञानादि आठ गुणों का घात करते हैं, ऐसा जानना। इस प्रकार शिष्य ने प्रश्न किया था, उसका गुरु ने उत्तर दिया। अतः भव्य जीवों को सिद्ध के स्वरूप को जानकर अपने स्वरूप में लीन होना उचित है। सिद्ध के स्वरूप में और अपने स्वरूप में सादृश्य है, इसलिए सिद्ध के स्वरूप का ध्यान कर निज स्वरूप का ध्यान करना अधिक कहने से क्या, ऐसा ज्ञानी अपने स्वभाव को जानता है। सिद्ध देव की स्तुति। अब श्री सिद्ध परमेष्ठी की स्तुति अर्थात महिमा का वर्णन कर मैं अष्टकर्मों का नाश करूँगा। परम देव सिद्ध का स्वरूप, जिन्होंने घातिया अघातिया कर्ममल को धो दिया है, जैसे सोलह बान का शुद्ध कंचन स्वर्ण अंतिम बार की आँच पर पकाया हुआ निष्पन्न होता है, वैसी ही अपनी स्वच्छ शक्ति से जिनका स्वरूप दैदीप्यमान प्रकट हुआ है। इसलिए मानो प्रकट होते ही समस्त ज्ञेयों को निगल लिया है। सिद्ध भगवान कैसे हैं? एक एक सिद्ध की अवगाहना में अनंत अनंत सिद्ध अलग अलग अपनी सत्ता सहित स्थित हैं। कोई सिद्ध भगवान किसी अन्य सिद्ध भगवान से नहीं मिलते। वे परम पवित्र हैं, स्वयं शुद्ध हैं एवं आत्मिक स्वभाव में लीन हैं तथा परम अतीन्द्रिय अनुपम बाधा रहित निराकुलित स्वरस को निरंतर पीते हैं, उसमें अंतर नहीं पड़ता है। अपने ज्ञायक स्वभाव को जिन्होंने प्रकट किया है तथा जो समय समय षट प्रकार की हानि वृद्धि रूप से अनंत अगुरु लघु गुण रूप परिणमते हैं, अनंतानंत आत्मिक सुख को आचरते हैं एवं आस्वादन करते हुए अघाते नहीं हैं, अर्थात अत्यंत तृप्त होते हैं, जिन्हें अब कुछ भी इच्छा नहीं रही, कृत कृत्य हुए अर्थात जो कार्य करना था वह कर चुके हैं।
कैसे हैं परमात्मा देव? ज्ञानामृत से जिनका स्वभाव झरता द्रवित होता है और स्वसंवेदन से जिसमें आनंद रस की धारा उछलती है, उछलकर अपने ही स्वभाव में लीन होती है। जैसे शक्कर की डली जल में गल जाती है, वैसे ही स्वभाव में उपयोग गल गया है, पुनः बाहर निकलने में असमर्थ है। जिनकी निज परिणति स्वभाव में रमण करती है, एक समय के लिए उपजती एवं विनसती है तथा ध्रुव रहती है, पर परिणति से भिन्न अपने ज्ञान स्वभाव में प्रवेश किया है तथा ज्ञान परिणति में प्रवेश किया है। इस प्रकार एक मेक होकर अभिन्न परिणमन होता है। ज्ञान और परिणति में दो को स्थान नहीं रहता, ऐसा अद्भुत कौतूहल सिद्ध होता है। वे सिद्ध भगवान अत्यंत गंभीर, उदार एवं उत्कृष्ट हैं। निराकुलित, अनुपम, बाधा रहित स्वरूप से पूर्ण भरे हैं। ज्ञानानंद द्वारा आह्लादित हैं तथा सुख स्वभाव में मग्न हैं। अखंड, अचल, अविनाशी, निर्मल तथा चेतना स्वरूप शुद्ध ज्ञान की मूर्ति हैं। ज्ञायक हैं, वीतराग हैं तथा सर्वज्ञ हैं। द्रव्य गुण पर्याय संयुक्त त्रिकाल संबंधी सर्वचराचर पदार्थों को एक समय में युगपत् जानते हैं। सहजानंद हैं, सर्व कल्याण के पुंज हैं एवं त्रैलोक्य में पूज्य हैं, जिनके सेवन से सर्व विघ्न विलीन हो जाते हैं। श्री तीर्थंकर देव भी तब कल्याणक के समय जिनको नमस्कार करते हैं, ऐसे सिद्ध भगवान को मैं भी बारंबार हस्तयुगल मस्तक को लगाकर नमस्कार करता हूँ। नमस्कार का प्रयोजन। मैं उन्हें उन्हीं के गुणों की प्राप्ति के लिए नमस्कार करता हूँ। वे देवाधिदेव हैं। यह देव संज्ञा सिद्ध भगवान में ही शोभायमान होती है तथा चार परमेष्ठियों की तो गुरु संज्ञा है। सिद्ध भगवान सर्व तत्व को प्रकाशित करते हुए भी ज्ञेय रूप नहीं परिणमते हैं, अपने स्वभाव रूप ही रहते हैं।
वे ज्ञेयों को इस प्रकार जानते हैं, मानो ये समस्त ज्ञेय पदार्थ शुद्ध ज्ञान में डूब गए हैं या मानो प्रतिबिंबित हुए हैं अथवा मानो ज्ञान में उत्कीर्ण कर दिए हैं। उनके असंख्यात प्रदेश शांत रस से भरे हैं तथा ज्ञान रस से आह्लादित हैं। शुद्धामृत बही हुआ परम रस उसे ज्ञानांजलि से पीते हैं, जैसे चंद्रमा के विमान से अमृत झरता है, वह दूसरों को आह्लाद आनंद उपजाता है और आतप को दूर करता है। वैसे ही सिद्ध भगवान आप स्वयं तो ज्ञानामृत पीते हैं, आचरते हैं तथा दूसरों को आह्लाद आनंद उपजाते हैं। उनका नाम स्तुति एवं ध्यान करने से भव्य जीवों का आतप विलीन हो जाता है, परिणाम शांत होते हैं तथा आपा पर की शुद्धता होती है। जो ज्ञानामृत को पीते हैं उन्हें निज स्वरूप की प्रतीति आती है। ऐसे सिद्ध भगवान को नमस्कार हो। ऐसे सिद्ध भगवान जयवंत प्रवर्तो, मुझे संसार समुद्र से निकालो तथा संसार समुद्र में गिरने से बचाओ। मेरे अष्टकर्म का नाश करो। मेरे कल्याण के कर्ता होकर मुझे मोक्ष लक्ष्मी की प्राप्ति करा दो। मेरे हृदय में निरंतर निवास करो और मुझे अपने समान करो। सिद्ध भगवान कैसे हैं? जिनके जन्म मरण नहीं, जिनके शरीर नहीं है, जिनके विनाश नहीं है, संसार में गमन नहीं है, जिनके असंख्यात प्रदेशों में ज्ञान का आधार है, जो अनंत गुणों की खान है एवं अनंत गुणों से पूर्ण भरे हैं, इसलिए अवगुण आने को स्थान ही नहीं है। इस प्रकार सिद्ध परमेष्ठी की महिमा का वर्णन कर स्तुति की। इस प्रकार सिद्ध का स्वरूप संपूर्ण हुआ।
जय जिनेन्द्र। Thanks for watching friends.